उस टाइप की फ़ोटो को एडिट करने के लिए सबसे पहले गाइज आप लोग को स्नैपसीड ऐप को ओपन कीजिएगा। अगर आपके पास ये वाला ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से जाके इजीली इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। Then download करके ओपन करते ही आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग को इस प्लस के आइकन पर टैप करना होगा। कर लेने के बाद आपका अपने गैलरी से अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिएगा जिसे आप लोग को एडिट करना है। तो फिलहाल मैं अपनी फ़ोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया हूँ और इसी फोटो को मैं एडिट करके आपको दिखाने वाला हूँ और सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इस वीडियो के अंदर समझाया है। तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आप एडिटिंग सीख जाएंगे। तो सबसे पहला काम आप लोग को ये करना होगा कि साइड में एक पेंसिल का आइकन मिलेगा, तो पेंसिल के आइकन पे आप लोग एक बारी ऐसे टैप कीजिएगा। टैप कर लेने के बाद आप लोग के सामने यहाँ पे बहुत सारे टूल्स देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे ऊपर कोने में आप लोग के सामने एक ट्यून इमेज का ऑप्शन मिलेगा। तो ट्यून इमेज के ऑप्शंस पे आप लोग टैप कीजिएगा और टैप कर लेने के बाद सबसे पहला काम इसकी ब्राइटनेस की वैल्यू यहाँ पे प्लस साइड में आप लोग तीस परसेंट कर लीजिएगा। Then ऐसे स्क्रॉल करके नीचे आइएगा और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू ऐसे माइनस साइड में आप लोग तैंतीस परसेंट कर लीजिएगा। Then थोड़ा सा और नीचे आइएगा और यहाँ पे एक अम्बाइंस मिलेगा, तो अम्बाइंस की वैल्यू प्लस साइड में आप लोग ट्वेंटी परसेंट कर लीजिएगा। Then इसके बाद आप लोग को कुछ भी नहीं करना होगा। अगर आप लोग को स्क्रॉल करके ऊपर आना होगा, थोड़ा सा ब्राइटनेस की वैल्यू हम लोग और बढ़ा देते हैं, प्लस साइड में हम लोग यहाँ पे फिफ्टी परसेंट कर लेते हैं। Then थोड़ा सा नीचे आके इसकी कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू भी प्लस साइड में यहाँ पे दस परसेंट कर लेंगे। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद आप लोग को नीचे साइड में यहाँ पे राइट के आइकन पे टैप करना होगा। टैप कर लेने के बाद सिंपल से ऊपर साइड में आप लोग को क्रॉस तीर के आइकन पे टैप करना होगा। व्यू एडिट के आइकन पे टैप कर दीजिएगा। ट्यून इमेज पे टैप करके यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट कर लीजिएगा। Then simple से आपका यहाँ पे साइज हंड्रेड मिल जाएगा। अगर आपका हंड्रेड नहीं है ना तो यहाँ पे ऊपर साइड में एक छोटा सा तीर मिलेगा, इस पे टैप करके इसे हंड्रेड कर लीजिएगा। Then photo को ऐसे आप लोग जूम कीजिएगा और जूम कर लेने के बाद आपका जहाँ जहाँ पे स्किन है ना वहाँ वहाँ पे ऐसे ब्रश को चला लीजिएगा। मैं भी गाइस ब्रश को ऐसे चला लेता हूँ और चलाने के बाद आप लोग नोटिस करेंगे कि वहाँ की स्किन आपका गोरा हो जाएगा और ब्राइट भी हो जाएगा। तो फटाफट से ये वाला स्टेप आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। मैं भी पूरा कंप्लीट कर लेता हूँ। Then आगे का स्टेप आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ। ऐसे अपने स्किन पे ड्रॉ कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग को नीचे साइड में राइट के आइकन पे टैप करना होगा। Then यहाँ से आप लोग को ऐसे बैक आना होगा। बैक आने के बाद आप लोग का पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप दूसरे स्टेप को अच्छे तरीके से नहीं देखते हैं तो कभी आप फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे। तो दूसरे स्टेप को बहुत ही अच्छे से आप लोग देखिएगा। तो उसके लिए पेंसिल के आइकन पे आपको टैप करना होगा और ऊपर साइड में आप लोग के सामने अगेन ट्यून इमेज के ऑप्शन पे टैप करना होगा। Then ऐसे स्क्रॉल करके नीचे आइएगा और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू ऐसे डिक्रीज करके माइनस साइड में 100 परसेंट कर दीजिएगा। कर लेने के बाद नीचे साइड में राइट के आइकन पे टैप कीजिएगा। ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे आप लोग टैप कीजिएगा, व्यू एडिट के आइकन पे टैप कर लीजिएगा। Then tune image पे टैप करके यहाँ से ब्रश को ले लीजिएगा। इस वाले आइकन पे टैप कीजिएगा और यहाँ पे टैप कर लेने के बाद ना इस बारी आपको ब्रश की साइज को जीरो करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पे एक छोटा सा तीर मिलेगा नीचे साइड में, इस पे टैप करके आप लोग जीरो कर लीजिएगा। Then यहाँ से ऐसे फोटो को आप लोग जूम कीजिएगा। जूम कर लेने के बाद अगर आप लोग को क्या करना होगा, अपने स्क्रीन पे ऐसे ड्रॉ कीजिएगा। फटाफट से आप अपने पूरे स्क्रीन पे इसे ऐसे ड्रॉ कर लीजिएगा। मैं भी गाइस अपने पूरे स्क्रीन पे इसे ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आगे का स्टेप मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। और वीडियो को अच्छी तरीके से गाइस आप लोग देखिएगा, हंड्रेड परसेंट मैं आप लोग को एडिटिंग सिखा दूंगा। ऐसे कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग को राइट वाले आइकन पे टैप करना होगा। Then यहाँ से आप लोग को बैक आना होगा और बैक आने के बाद आप लोग का दो स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप तीसरे स्टेप को अच्छे तरीके से नहीं देखते हैं तब भी आप फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए अगेन आप लोग को इसी पेंसिल के आइकन पे टैप करना होगा। Then ऐसे आप लोग को स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। नीचे साइड में आप लोग के सामने एक डबल एक्सपोजर का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आप लोग टैप कर दीजिएगा। Then plus वाले आइकन पे टैप कर दीजिएगा। आप अपने गैलरी से इस रेड कलर कलर पैनल को ले लीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से इजीली इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। Then नीचे साइड में आप लोग के सामने तीन ऑप्शंस मिलेगा, तो बीच वाले पे आप लोग टैप कीजिएगा और यहाँ पे इसे आप लोग डार्कन भी कर सकते हैं और सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेता हूँ। Then नीचे साइड में राइट वाले आइकन पे टैप करूंगा और ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे आप लोग टैप कीजिएगा, व्यू एडिट के आइकन पे टैप कर दीजिएगा। Then double exposure पे टैप करके यहाँ से आप लोग ब्रश को ले लीजिएगा। ब्रश की साइज को यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आप लोग कर लीजिएगा और सिंपल से ऐसे फोटो को आप लोग को जूम करना होगा। और जूम कर लेने के बाद आपको अपने कपड़े पे कुछ इस टाइप से इसे ऐसे ड्रॉ करना होगा। मैं भी गाइस फटाफट से इसे ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आगे का स्टेप मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूँ। और वीडियो को आप लोग अच्छे तरीके से गाइस देखिएगा, तभी आप फोटो को एडिट कर पाएंगे। ऐसे कर लेने के बाद सिंपल से आप लोग को राइट वाले आइकन पे टैप करना होगा। Then यहाँ से आप लोग को बैक आना होगा और बैक आने के बाद आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगी। तो सिंपल से अगले स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसी पेंसिल के आइकन पे अगेन टैप करेंगे और नीचे साइड में अगेन हम लोग डबल एक्सपोजर के आइकन पे टैप कर देंगे। प्लस के आइकन पे आप लोग एक बार ही टैप कीजिएगा और इस वाले यहाँ से बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से इजीली इस बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लीजिएगा। Then इसकी ओपेसिटी के आइकन पर टैप करके ओपेसिटी को 100% करके और यहां से राइट क्लिक कर दीजिएगा।
ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे टैप कीजिएगा, व्यू एडिट के आइकन पे टैप कीजिएगा, डबल एक्सपोजर पे टैप करके यहाँ से ब्रश को ले लीजिएगा। ब्रश की साइज यहाँ से हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा और फोटो को ऐसे आप लोग जूम कीजिएगा। जूम कर लेने के बाद आपको अपनी बॉडी को छोड़ के ना बॉडी के साइड साइड से कुछ इस टाइप से इसे ड्रॉ करना होगा और ड्रॉ कर लेने के बाद फिर मैं आगे का प्रोसेस आप लोग के साथ शेयर करता हूं और वीडियो को अच्छे तरीके से देखिएगा, तभी आप फोटो को एडिट कर पाएंगे। और ऐसे कर लेने के बाद राइट वाले आइकन पे आप लोग टैप करके यहाँ से बैक आ जाइएगा। और बैक आने के बाद एक स्टेप और आप लोग को क्या करना होगा, पेंसिल के आइकन पे टैप कीजिएगा और ऐसे ऊपर आ जाइएगा। यहाँ पे एक सिलेक्ट टू का ऑप्शन मिलेगा तो सिलेक्ट टू वाले पे टैप कीजिएगा और ऐसे अपने कपड़े को सिलेक्ट करके ऐसे पकड़ के जूम कर लीजिएगा और यहाँ से इसकी ब्राइटनेस की वैल्यू इंक्रीज कर दीजिएगा, नीचे के सिचुएशन की वैल्यू भी इंक्रीज करके और सिंपल से यहाँ से राइट क्लिक कर दीजिएगा। अगेन पेंसिल पे आप लोग टैप कीजिएगा और ऐसे स्क्रॉल करके नीचे आइएगा, पोर्ट्रेट वाले पे टैप कर दीजिएगा। Then यहाँ से आप लोग को क्या करना होगा, स्मूथ टू ये ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेगा। फेस स्पॉट लाइट की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में ग्यारह परसेंट और नीचे के स्किन स्मूथनेस को हंड्रेड परसेंट और नीचे के आई क्लियरिटी की वैल्यू प्लस साइड में पच्चीस परसेंट करके और राइट क्लिक कर दीजिएगा और आपका कंप्लीट editing यहाँ पे हो जाएगा। आफ्टर बिफोर भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो फोटो को सेव करने के लिए डाउनलोड के आइकन पे टैप करके यहाँ पे सेव वाले पे टैप कर दीजिएगा, आपका फोटो गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching guys.